परमेशर दा नवा ने एक दूत ने कुवारी मरियम नू कहा के ओ परमेशर दे पुत्तर नू जनम देवेगी जदों ओ अजे कुवारी ही सी उसने एक पुत्तर नू जनम देता अते उस दा नाम येसू रख्या एसलई येसू परमेशर अते संपूरन मनुख है यिसु ने बहुत चमतकार कीते जो सबूत देंदे हन के ओ परमेशर है ओ पाणी उते चलिया, तुफान नू शांत कीता, बहुत बिमार लोकानू चंगा कीता, पूता नू कड्या, मुर्दे जिवाए पांज रोटियां अते दो मच्चियां नू बहुत पोजनवेच बदल के पांज हजारतों वी वद लोकानू रजाया यिसु एक महान सिख्यक वी सी, अते ओ पूरे अधिकार नल बोलया, क्योंके ओ परमेशर दा पुत्तर है उसने सिख्याया, के तोहानू दूसरे नू प्यार करन दी लोड है बिल्कुल उससे तरह, जिवें तुसी अपने आपनू प्यार कर दे हो उसने एवी सिख्याया, के तुसी परमेशर नू बाकी सब गल्ला नलों ज्यादा प्यार करो अपने तान नालों वी ज्यादा येसु ने कहा के परमेशर्दा राज संसार दी हर वस्त नालों ज्यादा बहुमुला है हर एकलेई सब तों ज्यादा महत्तपुरुन जो गल है के ओ परमेशर्दे राजनल संबंदत होन पर मेशर दे राज विच परवेश करन ले तो हानू पापतों बचना जरूरी है येसु ने सिखाया के कुझ लोग उसनू ग्रहन करनगे अते बचाये जानगे पर दूसरे नहीं उसने कहा के कुझ लोग चंगी पूमी दी तरह हन उनना ने येसु दी खुशखबरी नू ग्रहन कीता अते बचाये गए दूसरे लोग रस्ते दी उस सक्त मिटी वरगे हन जिडे पर मेशर दे वचंदा बीज पूमी विच नहीं जानदा अते किसे वी फसल नू पैदा नहीं करदा ए लोग येसु दे संदेश दा निराधर करदे हन अते उस दे राजवेच परवेश नहीं करणगे येसु ने सिखाया है के परमेशर पापियान नू बहुत प्यार करदा है ओ उनना नू माफ करना अते उनना नू अपने बच्चे बणावना चौनदा है येसु ने सानू ए दस्या के परमेशर पापनाल नफरत करदा है जदों आदम ते हवा ने पाप कीता इसने एना दी सारी संतानू पर बावित कीता नतीजे वजों संसार दे हर व्यक्ती ने पाप कीता अते परमेशर तों दूर हो गए एसले हर एक परमेशर दा दुश्मन बन गया पर परमेशर ने जगतनल बहुत प्रेम कीता के उसने अपना एकलोता पुत्तर दिता के जो कोई भी यसू उते विश्वास करे उसनू उस दे पाप दी सजा नहीं दिती जावेगी पर ओ परमेशर नल हमेशा नहीं रहेगा अपने पापां दे कारण तुसीं दोशी हो अते मौत दे हकदार हो परमेशर तोहड़े उत्ते गुसे हो सकदा सी पर इस दी बजाए उसने अपना सारा गुसा यसू उत्ते पादेता जदों यसू सलीब उत्ते मरया ता उसने तुहड़ी सजानू अपने उत्ते लिया सी येसु ने कदी कोई पाप नहीं कीता पर ओ तुहड़े पापा आते सारे संसारदे पापानू दूर करन लई सजा लई एक सिद बलिदान लई चुणया गया इसलिए के यिसु ने अपने आपनों बलिदान कीता अते परमेशर हर पापनों माफ कर सकदा है एथों तक के बहुत बुरे पापनों वी चंगे कम तो हनों बचा नहीं सकदे कोई वी ऐसी गल नहीं जो परमेशर नल रिष्टा बनाऊन ले तुसीं कर सको सिर्फ यिसु ही तो हड़े पापनों तो उसकदा है तो हड़े लई जुरूरी है के तुसीं विश्वास करो के यिसु परमेशर दा पुत्तर है के ओ तो हड़ी जगां सलीब उत्ते मरया अते परमेशर ने उसनु दुबारा फेर मुर्द्या विच्चों जिवा लया हर एक जो उसुत्ते विश्वास करदा अते उसनु अपना स्वामी करके ग्रहन करदा है परमेशर उसनु बचावेगा पर ओ उसनु नहीं बचावेगा जो उसुत्ते विश्वास नहीं कर दे एस गलदा कोई अर्थ नहीं के तुसीं अमीर हो जां गरीब हो मर्द हो जां औरत बजुर्ग हो जां जवान जां तुसीं कित्थे रेंदे हो परमेशर तुहानू प्यार करदा है अते चौणदा है के तुसी यसु उते विश्वास करो तांके ओ तुहाडे नल करीबी रिष्टा बना सके यसु तुहानू बलौदा है के तुसी उसु उते विश्वास करो अते बब्तिस्मा लओ की तुसी विश्वास करदे हो कि यिसु परमेशर दा इकलोता पुत्तर अते मसी है कि तुसी विश्वास कर दे हो कि तुसी पापी हो अते परमेशर दी सजा दे हकदार हो कि तुसी विश्वास कर दे हो कि यिसु तुहड़े पापानों दूर करन लई सलीव उत्ते मरया अगर तुसी यसु उत्ते अते उसने तुहाड़े लई जो कुछ कीता है उसुते विश्वास कर दे हो ता तुसी मसीही हो परमेशर ने तुहाणू शैतान दे हनेरे दे राजविचों बाहर कड लिया है अते तुहाणू चानन दे राजविच रख दिता है परमेशर ने तो हड़े काम करनवाले पुराने अते पाप वाले तरीक्यानू दूर कर दिता है अते तो हानू काम करनवाले नवे तरम्दे तरीके दितते हैं अगर तुसी मसीही हो तां जो को जी यसु ने कीता है उस दुआरा परमेशर ने तो हड़े पाप माफ कर दिते हन अगर तुसी परमेशर तुहानू दुश्मन दी जगां गूडे मित्तर मानदा है अगर तुसी परमेशर दे मित्तर हो अते स्वामी यसु दे सेवक हो तां तुसी चाहोगे के जो को जी येसु ने सिखाया है उस दी पालना करो चाहे तुसी मसीही हो तुसी फेर वी पाप करन लई अजमाईश विच पवोगे पर परमेशर वफादार है अते केंदा है के जे तुसी अपने पाप पांदा एकरार करो तां ओ तुहानू माफ करेगा ओ तुहानू पाप विरुद लड़न लई शक्ति देवेगा परमेशर तुहानू केंदा है प्रार्थना करो वचन पढ़ो दूसरे मसीहीया नाल मिलके उस दी बंदगी करो अते दूसरे आनू दसो के उसने तुहाड़े लई की कीता है